स्वागताब सभीगा आज हम जो बच्चों समंदित यौजना पढ़ रहे थे उसी का अगला पार्ट करने वाला है इसमें हम करेंगे जो स्कूल खोले गए हैं अलग अलग जगया पर वो किस समंदित हैं कब खोले गए हैं उनका उदेश्य क्या है किस प्रकार के वो स्कूल है इसकी चर्चा आज की वीडियो में हम करने वाले हैं तो हमारी पहली योजना है कस्तूर्बा गांधी बाली का विद्याले है तो इसके शुरुवात कब हुई इसके शुरुवात जो है दोजार चार और पांच में की गई थी इस विद्याले में आवास्यूस विद्या है औ यानि कक्षा 6"-12 तक है और अब तक कुल की विद्याले खोले गए है अब तकücht खुली खोले गए है 316 विद्याले खोले गए है 6 से बारे तक के लिए टोटल 316 खोले गए है और शुरवात कब की गई है 2004 और । यान इसकी विशेष्टा क्या है यानि इसमें आवाशिये सुवीधा उपलबदें इसके अंदर इसके लावा अगर हम इसकी बात करें कहां से कहां तक है कक्ष्या खे से बारा तक पक्सिया 6 सी 12 तक क्या कर अभी तक कुल हैं कितने ये टोडल हैं 361 ठीक है इसके लाज़गर हम इसके बारें बात करें तो जो शार्दा बाली-का छात्रावास योजना जो चल रही थी कौनसी योजना ? छार्दा बाली-का बाली-का चात्रावास योजना उसका विले इसमें किया गया था यह आप साइड में याद रखेंगे योजना क्या है कस्तुर्बा गांधी चात्रा विद्यालिया यानि बालिक का विद्यालिया तो इसके अंदर 2004 और 2005 में शुरू की गई है 361 खोले गए है और इसमें आवासियस विद्धा है और जो शार्दा बालिका शात्रावास है शात्रावास जो योजना थी उसको इसमें विले कर दिया गया था पहली हमारी योजना यह है और शुरू कब की गई है दोजार चार प 2015 में ठीक है यह कहां खोले गए है यह खोले गए है अलवर में कहां खोले गए है अलवर में कहां खोले गए हैं अलवर में और कुल कितने हैं कुल हैं 10 ठीक है कब खोले गए हैं 2015 में खोले गए हैं और कौन सी कहां तक हैं यह कक्षा 6 से 8 तक कक्षा 6 से 8 तक ठीक है कि कस्तूर्बा गांदी छे से बारा मेवात वाले छे से आठ मेवात आपको नामसी समझ में आ रहा है कहां पर होंगे अलवर भृतपुर वाला च्छेत्र मेवात में आता है तो अलवर में कितने खोले गए हैं कस्तूर्बा गांदी वाले 361 वह शुरू 2005 में यह शुरू किये गहे हैं में 2015 में इतना क्लियर है अगली योजना शुरू करते हैं अगली है आदर्ष विद्ध्यालय योजना इसकी शुरूरात कं की गई है 2015 में इसकी शुरुवात की गई है यह प्रतेख ग्राम पंचायत स्तर पर जो माध्यमिक और उच माध्यमिक विद्याल्य है उच माध्यमिक तक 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 के स्कूल है उनको एक आदर्श विद्याल्य बनाने की योजन है किसकी है प्रतेक ग्राम पंचायत में प्रतेक ग्राम पंचायत में आदरश का मतलब ता आप समझी गए होंगे एक अच्छी स्पूल बनाना जिसमें सारी सुईदाएं उपलब दो प्रतेक ग्राम पंचायत में एक माध्यमिक एवं उच्छ माध्यमिक विद्याल्यको उच्छ माध्यमिक विद्याल्यको विद्याल्यको आदर्श विद्याल्यक बनाना ठीक है क्या बनाना आदर्श विद्याल्यक बनाना इसका उदेश्य समझ में आ गया आदर्श विद्याल्यक प्रतेक ग्राम पंचायत सर पर एक माध्यमिक और एक उच्छ माध्यमिक विद् एक आदर्श विद्याल्य बनाना तो बात हो गहीं उच्ण मांद्यमिक वालों की तो अब बचते कौन प्रात्मिक और ऊच्ण क्वली सबीक्त क्या होगा संदग taper इसके अंदर किस्वाली का होगा जो प्रात्मिक और ऊच्ण प्राथमिक विद्यालिया यानि फिफ्थ तक के स्कूल और एट तक के स्कूल उनको एक उत्करस्ट विद्यालिया बनाना इस योजना का उदेश्य है तो शुरुवात होई गई 2015-2017 में इसका उदेश्य क्या है प्राथमिक कि एमों कुछ प्राथमिक विद्यालियों को कुछ प्रात्मिक विद्यालियों को उत्कृस्ट विद्यालिय बनाना उत्कृस्ट उत्कृस्ट करना है जो आदश उसमें आदश करना है दोनों का मतलब ओल्मोस्ट सेम साइए कि ऐसी स्कूले त्यार करना जहां विद्यारतियों को एक अच्छा माहोल एक अच्छा पढ़ाई और बहुत अच्छी मंदब आगे जाके जो उनको कुंसी है स्वामी विवेकानन सरकारी स्कूल स्वामी विवेकानन सरकारी स्कूल वह संद्रा के समय नहीं 2016 में शुरू किये गए थे उस वक्त पारा के लिए और पैटन कौन सा था सिबीएस्सी पैटन पर आधारे था सिबीएस्सी पैटन पर आधारे था इसकी एक इंपोर्टेंट बात है कि इसके अंदर 55% जो सीटे हैं 55% सीटे लड़किओं के लिए रिजर्व थी यानि 55% सीटे लड़किओं के लिए रिजर्व यानि आरक्षित लड़किओं के लिए आरक्षित ठीक है इतना समझ में आया अगली हमारी योशना कौन सी है महात्मा गांधी अंग्रेजी माधियम विद्याले यानि यह भी English मीडियम वाली है इसके शुरवात कब की गई इसके शुरवात की गई गहलोध सरकार के समय यानि Congress थी उस समय यानि अभी वाली जो गौवामेंट चल रही है उसी मेंज की शुरवात की गई अंग्रेजी माधियम इंग्लिश मीडियम स्कूल है इसकी इसमें जो पैटन है वो कौन सा है इसमें पैटन है ही वह कौन का तक थी वह थी चे से बारा ये खक्षा एक से बारा तक कर ने कि अगष्य एक से बारा virus का द में जूर 22.23 का इस वर कौन सा बजय का यसारुशव पैशे बिजट था उसमें बोला गया ता कि जिन गाहर कर्षाव की आबादी काव मात्मानमा जो स्कूल हैं, वो 2 साल के अंदर बना दिये जाएंगे. कब बोल लागे था 2022 और थेईस के बजट के अंदर? 5000 से अधिकाबादी वाले कसबो और गाहों में क्या बना दिये जाएंगे? ये स्कूल बना दिये जाएंगे. इसमें एक चीज़ लिखिए जो first school बनाया गया था कहां बनाया गया था कावेरी पथ मांसरोवर में पहला पनाया गया था इतना समझ में आया क्या है महात्मा गांदि इंग्रजी माध्यम स्कूल है 2019-2020 में पैटर्न RBSC कक्षा एक से बारा तक कावेरी पत्मांसरोवर में पहला और 2022 ते इसके वजट में क्या घोशना की गई थी कि 5000 से अधिक आबादी वाले जो कस्बे और गाहां में वहां पर दो स को झी भर्ती किया जाता है लड़की इसमें यह सकते थे इन तोचार 27 का जो शैशन यह तब से लड़कीव को का अड़े मिशrenched दिया जाता है मिसक्तक से अनको concur दिया जाता है पाथ कर लेते हैं कि यह स्कूल है सैह सनिक स्कूल कि यह परस्ट कहांं पे है फर्स्ट है चित्तोडगड में कहां है दोरासर जुन्जुनु में और थर्ड है जो प्रस्तावित है वो कहां पे है थर्ड हल्दिना अलवर यह क्या है यह प्रस्तावित है अब बात कर लेतें कौन सी क्लास से कहां तक है यह है कक्षा 6 से कक्षा 6 से 12 ठीक है पेटन कौन सा होता है इसमें इसमें होता सीबियसी पेटन कि बीएस्सी कि बीएस्सी पैटन थीक है अब हमारा कक्षा 6 से 12 तक सेनिक स्कूल यानि इसमें 21 बाइस से लड़कियों के एडमिशन दिया जाने लगा इससे पहले सिफ बॉइस को इसमें एडमिशन होता था और एडमिशन कब से दे रहे हैं ऐसे नहीं कि डरेक्ट 8 में दे दिया 9 में दे दिया फिर 12 से मिलगा इस त तोड़कर दूसरा दौरासर जो जुन जुनू है थर्ड हल्दिना एलवर में प्रस्तावित है अगला है हमारे पास पैटर्न कौन सा है सिब्यस्सी है इंद्रा प्रियदर्शनी योजना नाम से समझ में आ रहे है लड़कियों के लिए है शुरवात कब की की 2019 और 20 में की ग और बीपियल्स बच कौन सा कहा सिर्फ जनरल के किस किस के लिए है यह स्सी एस्टी ओबी सी एमबी सी एडब्लू एस अलपसंच्यक और दिव्यांग दिव्यांग और बीपियल्स लागू किस किस के लिए है अब इसमें होता क्या इसमें जैसे एक एट्थ में कोई टॉप करता है टैंथ में टॉप करेगी लड़की और ट्वेल्स में टॉप करती है तो इक लाख रुपे प्लस स्कूटी चालिस अजार एट्थ में चतरह जार ट्वैल्स स्वरी टैंथ में और ट्वैल्स में एक लाख रुपे प्लस स्कूटी दी जाएगी किस योजना के अंतर्गत इंद्राजांदी प्रिय दर्शिनी योजन्या के अंतरगत शुरू कब की गई थी इसके शुरुआ दो हजार उन्निस बीस में की गई थी इसमें मिलता क्या है टॉपर कौनसी कौनसी क्लास की एट्थ पैन्थ और ट्वेट्थ एट्थ वालों को कितना मिलता है चालीस हजार रुपे एक लाख रुपे प्लस कूटी एक लाख रुपे प्लस कूटी समझ में है और यह मिलते कब हैं यह मिलते हैं निस नवेंबर को 19 नवंबर को क्यों मिलते हैं क्योंकि इंद्रा गांदी जी की जैनती होती है कब मिलते हैं 19 नवंबर को दिये जाते हैं 19 नवंबर को नवंबर को वित्रित किये जाते हैं कि वित्रित कि यह जाते हैं कि क्योंकि यह जाते हैं समझ में आ गया नाम से समझ में आ रहा है इंद्रा गांदी प्रिय दर्शनी योजना 2019 मैं शुरू कि कि किस किस को मिलते हैं अब संख्यक दिव्यांग इन सब को मिलते हैं जिला टोपर एट में जैसे टॉपर है जिला टॉपर लिखते तो अपने यहां पर एट में चालिस हजार रुपए टेंथ में चत्तर हजार रुपए और ट्वेल्थ में जब टॉप करती है तो एक लाख रुपए प्लस स्कूटी 19 नमबर को वित्रित किये जाते क्योंकि 19 नमबर को इंद्रा गांदीजी की जैनती आती है अब बात करते हैं अपने 19 नमबर 2020 को मैंने आपको एक योजना करवाई वी है उस योजना के बारे में आपको मुझे कमेंट करके बताने हैं पिछले वीडियो ताकि आप पता चल पाए कि आपने पिछले वीडियो देखा है या नहीं देखा है 19 नवेंबर 2020 कौनसी है मातरत्वे पोशन योजना उसके बारे में आप जितना मैंने लिखवाया है आपको वह आप कॉमेंट में बताएंगे ठीक है अगले शुरू करते हैं गारगी पुरशकार योजना इससे तो लगबग लगबग आप सभी परीचित होंगे यह वसंत पंचमी के दिन यह पुरशकार दिया जाता है उनको 5000 रूपे की राशी सरकार द्वारा दी जाती है प्रोटसहन राशी के रूप में इसमें क्या है यह वसंत पंचमी पर दिये जाते हैं निके राशी कितने जिदी जाती है 5000 रूपे 5000 रूपे चर्त क्या है कि SHOW की दसवी वे बारवी में 75 प्रतिशत अंक प्रतिशत अंक प्राप्त करने पर अंक प्राप्त करने पर ठीक है आज के लिए हमारा वीडियो हम यहीं सत्वसमाप्त करते हैं कल इसको कंटीन्यू करेंगे और योशनाओं के साथ थैंक यू